मैंने चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय सिरसा में as a assistant director sports join किया है। देखिए, चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय अपने हरियाणा प्रांत का आखिरी छोर का विश्वविद्यालय है। हमारा दुर्भाग्य ये रहा कि हम दिल्ली से और चंडीगढ़ से दूर रहे तो यहाँ जो शैक्षणिक संस्थान है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, वो ज़्यादा अच्छे परफॉर्म नहीं कर पाए। हालांकि यहाँ नेशनल कॉलेज, पॉलिटेक्निक कॉलेज रहे, लेकिन इसका बेनिफिट हमारे यहाँ के लोकल लोगों को कम रहा। विश्वविद्यालय अपने आप में एक ऑटोनॉमस बॉडी होती है जिसका अपने एक ग्रेस होता है और वो किसी भी देश के युवा हैं उनके भविष्य के निर्माण के लिए उनका योगदान बहुत अच्छा होता है। कॉलेज और यूनिवर्सिटी में एक गैप होता है। कॉलेजों के अंदर रिसर्च नहीं होती, यूनिवर्सिटी में रिसर्च होती है और खोज ही किसी भी देश की विकास की एक प्रणाली रहती है, उसकी एक रास्ता तय करती है कि ये देश किधर मूव कर रहा है। एज ए स्पोर्ट्स ऑफिसर जब मुझे विश्वविद्यालय ने चुना है, मेरा परफॉर्म देखे, मेरा रिकॉर्ड देखे, मेरे एक 20 साल की जॉब हो गई, मैं खुद एक अच्छा खिलाड़ी रहा, मैंने रिसर्च किया है, तो अब मेरी प्रायोरिटी ये रहेगी कि मैं सबसे पहले तो इस खेल के माध्यम से इस यूनिवर्सिटी के अंदर जो कैंपस के अंदर जो स्टूडेंट्स हैं, जो ही और सी जो लड़के और लड़कियां हैं, उनमें एक वातावरण अच्छा पैदा करूं ताकि वो एक उस फ्रेंडली माहौल में रहें। दूसरा, हिंदुस्तान युवाओं का देश माना जाता है। यहाँ की पैंसठ प्रतिशत आबादी 45 साल से नीचे है और विश्वविद्यालय में जो एवरेज होती है वो 25 से 28 साल तक का विद्यार्थी उसमें रहता है। तो ये जो युवा है इसको एक एनर्जेटिक तरीके से एक तरफ ध्यान कराना कि आपके जीवन का लक्ष्य क्या है, आप देश के लिए, राष्ट्र के लिए, प्रांत और ज़िले के लिए क्या अच्छा कर सकते हैं। तो नो डाउट कि अगर विश्वविद्यालय में अगर ऐसा फ्रेंडली माहौल, ऐसा खेलों के प्रति रुझान वाला माहौल बनेगा तो युवा जो आज की जो सबसे बड़ी माँ बाप को और टीचर को जो चिंता हो रखी है, सरकारों को भी चिंता है कि नशे की ओर, झगड़ों की ओर जो युवा बढ़ रहे हैं, तो ऐसा ध्यान उनका नहीं रहेगा और वो एक अच्छे एनर्जेटिक काम की ओर लगेंगे। तो मेरा प्रायोरिटी ये रहेगी कि मैं यूनिवर्सिटी के माध्यम से और अपने ज़िलों ही नहीं, मैं अपने एक प्रांत और ऊपर तक मेरी इच्छा है कि अगर मुझे सपोर्ट मिली इन सब यूनिवर्सिटी की तरफ से, यहाँ के लोकल लोगों की तरफ से, तो मैं अपना कर्मयोगी इंसान हूँ। मैंने हमेशा अपने कर्म की पूजा करी है, तो मेरा हंड्रेड परसेंट मैं रिजल्ट देने में तैयार रहूँगा और मैं मेरा प्रयास करूँगा कि मेरा बहुत ज़्यादा समय अपने काम की ओर लगे और यहाँ एक अच्छा मैसेज आए, लेकिन एक अच्छा माहौल ज़रूर बना देंगे कि जो बच्चा है उसको एक रास्ता देंगे खेल के माध्यम से। जब कोई भी प्रशासनिक अधिकारी, कर्मचारी या परिवार का मुखिया जब अच्छे काज के लिए सोचता है तो सबसे पहले वो अपने आप को सुव्यवस्थित करता है।
मैं खुद अगर फिट रहूँगा, मेरी खुद नॉलेज ठीक रहेगी तो मैं कुछ अच्छा कर पाऊँगा। और दूसरी होती है इंफ्रा, कि जहाँ आपके पास सुविधाएँ क्या क्या है। तो विश्वविद्यालय के अंदर अपार संभावनाएँ हैं, सुविधाओं की कोई कमी नहीं है। थोड़ा बहुत मैदान की और इक्विपमेंट्स की क्या है, मैं अभी जाके ज्वाइन किया है, मैंने अभी दीपावली की छुट्टियाँ आ गई, उसके बाद दो चार दिन लगते हैं, मैं एक बार देखता हूँ कि मेरे पास सुविधाएँ क्या क्या हैं, उन सुविधाएँ सुविधाओं का अच्छा प्रयोग कैसे कर सकता हूँ। देखिए, being a teacher, being a coach या बीइंग ए डायरेक्टर, मेरा जो केंद्र रहेगा वो विद्यार्थी रहेगा। जब स्टूडेंट्स को आप केंद्र में लेके चलोगे तो नो डाउट कि आप अपना काम बहुत अच्छा करोगे। विद्यार्थियों से मैं फ्रेंडली माहौल रखूँगा, उनको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, वो मेरे से सीधा आके मिल सकते हैं और मैं भी उनके पास चल के जाऊँगा। मैं इंतज़ार नहीं करूँगा कि स्टूडेंट्स मेरे पास आए, मैं उनके पास जाऊँगा और जाके उनकी हर समस्या का समाधान करूँगा। देखिए, विश्वविद्यालय के अंदर जो समस्याएँ रहती है वो ये रहती है कि बच्चे आपके पास बहुत अच्छे हैं, अब उन बच्चों की जो टीम जानी होती है, अब वो बच्चे फॉर्म लेके घूमते रहते हैं, उनका कोई कोच नहीं मिलता, उनका कोई, उनके साथ कोई उनका इंचार्ज नहीं होता, टीम का, टीम के मैनेजर नहीं होते, मेडिकल सुविधाएँ उनको नहीं मिलती। और तो और मैंने यहाँ तक देखा है कि बच्चों को किट तक नहीं मुहैया होती और वो फिर स्ट्राइक करने आते हैं। देखिए, उसका दुर्भाग्य देखिए कि एक वो खेल रहा है अपने देश के लिए, अपनी यूनिवर्सिटी के लिए, और फिर उसको किट लेने के लिए आंदोलन करना पड़ रहा है। तो ये बड़ा अच्छा नहीं रहता, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये मेरे ध्यान में और मैं ये ध्यान रखूँगा। मैं ऐसा नहीं कहता कि चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय में इस तरह की असुविधाएँ रही होंगी या विद्यार्थियों को कोई ऐसे संकटों का सामना करना होगा। मैं सामाजिक जीवन में जीने वाला आदमी हूँ, आप भी सामाजिक हैं, आपको सब पता है कि समाज में क्या क्या होता है, तो वो मेरे सब ध्यान में है। दूसरा, मैं ये चाहूँगा विश्वविद्यालय प्रशासन से, वीसी साहब से, रजिस्ट्रार साहब से मैं आग्रह करूँगा और राज्यपाल और मुख्यमंत्री महोदय से भी हम आग्रह करेंगे कि हमें इतना बजट ज़रूर दे दे कि मैं विश्वविद्यालय के नाम से एक बस उन छात्रों के लिए जो खिलाड़ी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए हम उनको उपलब्ध करा दें, ताकि किसी भी यूनिवर्सिटी में खेलने जाना है, एक कंटीजेंट जा रहा है, यूनिवर्सिटी की टीम जा रही है, उसमें बीस पचास लड़के लड़कियां होती हैं। अब देखिए उनके कंधे पे बैग है, उनको खेलने की चिंता है, कंपटीशन करना है, फिर वो कभी रेलगाड़ी में जा रहे हैं, कभी बस में जा रहे हैं, तो असुविधा का माहौल होता है। जबकि विश्वविद्यालय तो विश्व स्तर का होता है, शैक्षणिक संस्थान सबसे बड़ा विश्वविद्यालय से बड़ी कोई संस्था नहीं होती, और वहाँ प्रोफेसर काडर के सारे के सारे टीचर होते हैं, कोचेज बहुत अच्छे होते हैं, डायरेक्टर वहाँ स्पोर्ट्स हैं, वाइस चांसलर साहब वहाँ हैं, सब तरह की सुविधाएँ हैं। और फिर वो थोड़ी सी असुविधा हो तो ये अच्छा नहीं लगता। खिलाड़ी तब तक अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता जब तक वो मानसिक रूप से तैयार नहीं है। तो ये शारीरिक स्वास्थ्य के साथ साथ मानसिक रूप से भी तंदुरुस्त होना बहुत ज़रूरी है। इन सब चीज़ों का हम ध्यान करेंगे। आपके चैनल के माध्यम से तो सभी खिलाड़ियों को मैं ये मैसेज दूंगा कि मैं आप लोगों के लिए हूँ। ये जो मेरा चुनाव विश्वविद्यालय ने किया है वो आप लोगों के लिए किया है, और आप लोगों को मेरे तक अगर कोई भी किसी तरह की असुविधा है तो मेरे को मैसेज करिए, मेरे से मिलिए, मुझे कहीं बुलाइए। मैं 24 की 24 घंटे इन सब खिलाड़ियों के लिए देना चाहता हूँ और इनके लिए हर संभव वो प्रयास करूँगा जो इनको अच्छे से अच्छा हो सके। खेलना एक विषय है और डॉक्यूमेंट्स दूसरा विषय है।
जैसे मैं स्पोर्ट्स में रहा, खिलाड़ी रहा, टीचर रहा, और मैं, मैंने ये पाया कि खेल और शिक्षा दोनों थोड़े से भिन्न होते हैं। खेलना ग्राउंड तक जाना और शिक्षा का माने कुछ चीज़ें अवार्ड करवाना। मैं खेल रहा हूँ एक विषय है, लेकिन एकेडमिक क्वालिफिकेशन मेरी क्या है? और दूसरा आपने कहा कि कुछ डी ग्रुप में भर्ती हुए और वो निकाल दिए गए, सुसाइड कर रहे हैं, वो मामला जांच का है, सरकारों का है। मैं being a teacher, being a coach, being a sports officer, विश्वविद्यालय का कर्मचारी होने के नाते इन चीज़ों पे मेरा ये अधिकार क्षेत्र नहीं है, लेकिन जानकारी मैं दे सकता हूँ जो अगर आपने मेरे से पूछा है। देखिए, दो तीन बातें हैं। कुछ पीछे विसंगतियाँ रही इस सिस्टम में, कुछ खिलाड़ियों ने दाएं बाएं से कहीं सर्टिफिकेट मैनेज किए होंगे, अब जांच का विषय जांच में आया तो पकड़े गए होंगे, और उसके साथ एक बुरा है, सारे बुरे नहीं हो सकते, लेकिन कहीं ना कहीं कोई कागज़ की, डॉक्यूमेंट्स की कमी रही होगी, वो कहीं पूरी नहीं कर पाए होंगे। तो ऐसे अनेकों अनेक विषय होते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे खिलाड़ियों को निकाल दिया। मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से बता देना चाहता हूँ, नेजाडेला कला एज ए डी मैंने ज्वाइन किया, मैं वहाँ चौदह वर्ष तक मैंने सेवाएं दी। मुझे अभी मेरे विद्यार्थियों ने बताया कि सर अपने ग्राउंड से 106 बच्चे जॉब पे लगे हुए हैं। और 2016 में मुझे याद है जब मैं एज ए लेक्चरर प्रमोट होकर रिलीव होकर आया तो मेरे स्टाफ ने, मेरी प्रिंसिपल ने मुझे ये कहा कि नौ लाख अठहत्तर हज़ार रुपये आपके खेल का वजीफा गरीब बच्चों के खाते में आ गया, एक साल का रिकॉर्ड। तो ये चीज़ें अच्छा लगती है और अच्छी होती भी हैं, सारी चीज़ें नेगेटिव नहीं होती। हाँ, समाज में कुछ नेगेटिव पॉजिटिव बातें रहती हैं, तो कहीं किसी की गलती से अगर किसी को सज़ा मिल गई तो ये तो दुर्भाग्यपूर्ण है। स्टूडेंट को और खिलाड़ी को तो वो तो आत्महत्या करने की सोच ही नहीं सकता, खिलाड़ी तो जुझारू होता है। हमारे यहाँ तो सिखाया जाता है अटैक is a best defence, आक्रमण की क्षमता ज़्यादा होती है, तो कहीं दाएं बाएं अगर कोई समाज में ऐसी गलती होती है तो उसके लिए तो मुझे खेद है, और मैं भविष्य में अगर कहीं अच्छी जगह जाऊँगा तो मैं अपने कार्य क्षेत्र में, अपने जहाँ मेरी टेरिटरी रहेगी वहाँ इस तरह की घटनाएं मैं नहीं होने दूंगा, ऐसा मैं आपसे वादा करता हूँ। प्रशासनिक व्यवस्था कुछ ऐसी है कि स्पोर्ट्स डिपार्ट के अंदर, जैसे मैं असिस्टेंट डायरेक्टर स्पोर्ट्स अभी मेरी नियुक्ति हुई है, और उस शारीरिक विभाग में एक प्रोफेसर है, उसकी वो लायबिलिटी नहीं है, वो सिर्फ पढ़ाने के लिए, खिलाने के लिए नहीं है। इस तरह की पूरी यूनिवर्सिटी का बहुत बड़ा इंफ्रा होता है, आप जानते हैं कि ऑटोनॉमस बॉडी है, एक बहुत बड़ा इंफ्रा होता है विश्वविद्यालय के पास। पर्टिकुलर जो उस पोस्ट के ऊपर, उस चेयर के ऊपर अधिकारी बैठा है, वो उसकी लाइबिलिटी बनती है कि वो अपने कर्तव्य के प्रति निष्ठा दिखाए और विद्यार्थियों की सहायता करे। अब जिस प्रोफेसर की ड्यूटी नहीं है वो उसमें क्या सहायता करे, तो इस तरह की कमियां रही, इसीलिए तो सरकार ने, विश्वविद्यालय ने इंटरव्यू लेके और ये सारी प्रक्रियाओं से गुजार के मुझे नियुक्त किया है। तो भविष्य में इस तरह की कोई गलती ऐसी मेरे रहते नहीं हो सकती। और विश्वविद्यालय बहुत अच्छा है, यहाँ बहुत पोटेंशियल है, बहुत अच्छे बच्चे हैं, ये आपको बहुत जल्दी इसके परिणाम अवसर पर परमपिता परमात्मा से चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय परिवार की ओर से मैं प्रार्थना करता हूँ कि आपका चैनल बहुत ऊंचाइयाँ छुए, आपका भविष्य उज्जवल और आपके परिवार सहित उच्च स्वास्थ्य की मैं कामना करता हूँ।
शुभ देखने को मिलेंगे।
जय हिंद, जय भारत।